सो हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है शुभम, आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। चलिए फ्रेंड्स, मैं फिर से हाजिर हूँ बेहद इंटरेस्टिंग एंड नॉलेजेबल वीडियो के साथ। तो दोस्तों आज मैं बताऊंगा कि आप यूट्यूब वीडियो के लिए एक Professional script kaise तैयार कर सकते हो। बहुत बार आप लोगों ने देखा है और मुझसे क्वेश्चन भी किया कि मैं आधे आधे घंटे लगातार कैसे बोल लेता हूँ, मैं इतनी लंबी लंबी videos बिना टेक लिए कैसे शूट कर लेता हूँ। और सिर्फ यहाँ पे मेरी बात नहीं है, आप अदर यूट्यूबर्स को भी देखते हो, बड़े बड़े यूट्यूबर्स एक एक घंटे तक लगातार स्पीच देते रहते हैं, उनका कोई भी वर्ड गलत नहीं होता, बिल्कुल वहाँ पर सही करेक्ट वीडियो बनाते हैं और ज़्यादा टेक्स भी नहीं लेते हैं। तो ऐसा कैसे होता है? अगर कोई भी प्रोफेशनल यूट्यूब वीडियो तैयार की जाती है दोस्तों, उसके पीछे कुछ पॉइंट्स होते हैं। सबसे पहले कि उसकी प्रोफेशनल script लिखी जाती है, वो script के आधार पर वो वीडियो बनाई जाती है, इसीलिए बिना टेक लिए लंबी लंबी वीडियो शूट की जाती हैं। और अगर आप इस वीडियो पे आ गए तो गारंटी देता हूँ वीडियो लाइक किए बिना नहीं जाओगे, बस आपको लास्ट तक देखना है। मैं आपको यहाँ पे बिल्कुल Professional script तैयार करना बताऊंगा YouTube videos के लिए। आप लोग कॉपी लेके बार बार उस पर फोकस करते हो, ध्यान देते हो, तो ये चीज़ आप लोग नहीं करोगे। अब मैं यहाँ पे जो एक एक टिप्स बताऊंगा, बिल्कुल राइट करने मतलब एक अच्छे तरीके से लिखने का तरीका बताऊंगा। script लिखने के भी बहुत से तरीके होते हैं। फिल्म की script अलग टाइप की लिखी जाती है, कॉमेडी videos की script अलग टाइप की लिखी जाती है और प्रोफेशनल यूट्यूब videos की script अलग टाइप से लिखी जाती है। यहाँ पे script kaise लिखना है, उसके पॉइंट्स क्या होते हैं, किस आधार पर लिखना है, मैं सब कुछ बताऊंगा। अब ये वीडियो आपको बस लास्ट तक देखनी है और लास्ट में आप खुद ही कहोगे कि हाँ मुझे script लिखना आ गया, मैं बड़ी बड़ी videos बिना टेक लिए शूट कर सकता हूँ। दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं कि videos कितने टाइप की होती हैं। Videos दो टाइप की होती है, एक सिर्फ जिसमें आप वॉइस ओवर करते हो, वॉइस ओवर में स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी आती है, एनिमेशन भी आती है, पर आपका फेस नहीं आता है। दूसरा होता है फेस कैम वीडियो। तो जो दोस्तों वॉइस के रिकॉर्डिंग वीडियो होती है उसमें आप टेक ले सकते हो, उसमें पता भी नहीं चलेगा क्योंकि एडिटिंग इतनी मस्त की जाती है और वहाँ पर अगर आप टेक ले भी लोगे तो आपको पता है कोई जान भी नहीं पाएगा कि ये रुका है बीच में। पर फेस कैम वीडियो अगर आप एक बार बैठ गए कैमरे के सामने तो आपको लगातार बोलते रहना होता है, आप इधर उधर ज़्यादा देख भी नहीं सकते हो, इसीलिए आपको अपने दिमाग में पूरी script रखनी होती है। पर अगर आप script पहले लिख लेते हो, कहीं उसको ध्यान दे लेते हो, तो आपके दिमाग में वो पॉइंट बिल्कुल सेव हो जाते हैं और बिल्कुल आप वहाँ पर करेक्टली बोलते हो। और ये वीडियो जो है ये भी script के ही उस पर बननी है। और आपको मैं बता दूं कि ये Professional script लिखने का एक तरीका होता है जो कि बहुत यूट्यूबर्स को नहीं मालूम है। वो डायरेक्ट ऐसे लिख लेते हैं, ऐसे नहीं लिखा जाता, script के भी कुछ मायने होते हैं। अभी इस वीडियो को लास्ट तक मैं आपको लाइव प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा और हर एक एक पॉइंट, छोटे छोटे पॉइंट आपको एक्सप्लेन करके दिखाऊंगा। तो दोस्तों अभी मैं मोबाइल की स्क्रीन की तरफ चलूंगा, उससे पहले मैं ये आज नहीं कहने वाला हूँ वीडियो लाइक करो। ऑटोमेटिक अगर आप लास्ट तक वीडियो देख लेते हो, आप सही में script सीखना चाहते हो, तो आखिरी में आपको खुद ही लाइक करना पड़ेगा इस वीडियो को, क्योंकि मैंने इतने अच्छे से एक्सप्लेन किया, इतने अच्छे से एक एक पॉइंट बताया कि आपको मजा आ जाएगा इस वीडियो में और 100% आप एक Professional script लिखना सीख जाओगे। बस ये कहूँगा कि दोस्तों अगर आप इंस्टाग्राम पे हो तो इंस्टाग्राम पे मेरे को फॉलो कर सकते हो, आपको यूजर नेम दिख रहा होगा। इंस्टाग्राम पे भी मैं बहुत अच्छी अच्छी पिक और इन्फॉर्मेशन शेयर करता रहता हूँ। आज तक नहीं कहा पर अब कह रहा हूँ कि जाके इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो या फिर ट्विटर पे भी आप फॉलो मेरे को कर सकते हो। तो दोस्तों अब चलता हूँ मोबाइल स्क्रीन की तरफ बिना समय गवाए।
सो हेलो फ्रेंड्स, हम लोग आ चुके हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पे। चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि आप अपने यूट्यूब की जो फेस कैम videos हैं उनके लिए Professional script kaise तैयार कर सकते हैं। और Professional script से आपको मैंने जैसे बताया कि आप कितनी भी लंबी वीडियो शूट कर रहे हैं आपको रुकना नहीं पड़ेगा, आप लाइन बाय लाइन आधा एक घंटे लगातार बोल सकते हैं। तो script लिखने का कुछ एक डिज़ाइन होता है, कुछ एक पैमाना होता है कि जैसे आपको मतलब लाइन बाय लाइन आपको क्या स्टेप लेने हैं, कैसे आपको लिखना है। जो स्टेप मैं बताऊं अगर आप उसी हिसाब से लिखते हो तो आप बहुत ही आसानी से अच्छी script लिख सकते हो। और Professional script जैसे लिखी जाती है वो आपको मैं तरीका यहाँ पे बताने वाला हूँ। सबसे पहले आपको ज़रूरत होगी एक नोटपैड की। तो यहाँ पे मैं गूगल कीप यूज़ कर रहा हूँ, आप एवर नोट या फिर आप सैमसंग नोट यूज़ कर सकते हो, बहुत ही अच्छे नोटपैड माने जाते हैं। तो मैं यहाँ पे गूगल कीप यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। अभी सबसे पहले आपको मैं बताता हूँ कि यहाँ पे क्या चीज़ आपको करनी है, कैसे क्या तरीका होता है। चलिए यहाँ पे मैं आपको लाइन बाय लाइन प्रैक्टिकली दिखा दूँ। सबसे पहले आपको अपनी वीडियो का टाइटल डिसाइड कर लेना है कि आप किस वीडियो के टाइटल पे videos को बनाना चाहते हैं। आपकी वीडियो का अगर टाइटल आपने डिसाइड कर लिया तो उसके अंदर का जो भी सिस्टम है वो आप डिसाइड कर सकते हो। मान लीजिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे टाइटल डिसाइड करता हूँ how to write script, ठीक है दोस्तों, यहाँ how to write script for YouTube videos. अब दोस्तों यहाँ पे मैंने सबसे पहले यहाँ पे टाइटल डिसाइड कर लिया how to write script for YouTube videos. यहाँ पे वीडियो लंबी होगी, बस ध्यान से समझिएगा। यहाँ पे सबसे पहले टाइटल आपने डिस्क्राइब कर लिया। अब यहाँ पे डिस्क्रिप्शन डिस्क्राइब करते हैं। यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में सबसे पहले आपको क्या चीज़ ध्यान देनी होगी, इंट्रोडक्शन। आप मान लीजिए अभी यहाँ पे एक एक पॉइंट जो मैं लिख रहा हूँ उसके बारे में आपको समझाते चलूँगा कि क्या इंट्रोडक्शन होना चाहिए, क्या चीज़, मतलब आप मान लीजिए कोई भी हेडिंग लिख रहे हैं तो हेडिंग के अंदर आपको कैसे क्या लिखना है, ठीक है। अभी सब कुछ समझा दूंगा, बस आपको ध्यान से देखते चलना है। सबसे पहले यहाँ पे इंट्रोडक्शन होगा, ठीक है। दूसरी हेडिंग हम लोग की पड़ेगी यहाँ पे बॉडी, ठीक है, जैसा कि यहाँ पे प्रोफेशनल लिखा जाता है script उस हिसाब से मैं बता रहा हूँ। तीसरे यहाँ पे हेडिंग होगी, तीसरा यहाँ पे सब हेडिंग होगी, सब हेडिंग के बाद आपके यहाँ पे डिटेल्स आएगी, ठीक है। यहाँ पे डिटेल्स पे आने के बाद में यहाँ पे उसके बाद में आपके यहाँ पे कंक्लूज़न आएगा। आप जैसे कि कभी अगर ऐसे लिखे होंगे तो उसमें भी इसी तरीके से आप देखे होंगे, पहले इंट्रोडक्शन होता है, फिर बॉडी के अंदर हेडिंग्स होती हैं, सब हेडिंग्स होती हैं, डिटेल्स दी जाती है, कंक्लूज़न दिया जाता है, उसके बाद आउटरो, ठीक है। अब यहाँ पे एक एक पॉइंट को मैं डीपली यहाँ पे डिसाइड करने वाला हूँ, तो आपको ध्यान से समझना है। आप मान लीजिए यहाँ पे टोटल 1 2 3 4 5 6 7 पॉइंट यहाँ पे दिए हुए हैं। अभी इंट्रोडक्शन की बात करते हैं। इंट्रोडक्शन में आपको क्या करना है, कैसे डिसाइड करना है, कैसे लिखना है। इंट्रोडक्शन में सबसे पहले अगर आप अपना बारे में बताते हो तो आप बता लीजिए, जैसे मैं अपनी वीडियो में बताता हूँ, हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम शुभम, आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। चलिए फ्रेंड्स, मैं फिर से हाजिर हूँ very interesting and knowledgeable videos के साथ।
तो ये तो आप हर वीडियो में लिखते हो, वो आपका पर्सनल इंट्रोडक्शन है, वो आप हटा दीजिए। मैं यहाँ पे वीडियो के इंट्रोडक्शन की बात कर रहा हूँ। सबसे पहले अगर आपकी कोई वीडियो में अगर ये चीज़ है, यही सबसे इंपॉर्टेंट होती है। इसी से आपको जो व्यूअर्स हैं वो डिसाइड करते हैं कि ये वीडियो को देखनी है कि नहीं देखनी है, इस वीडियो से मुझे क्या मिलने वाला है। अगर आप इसी चीज़ में इंट्रोडक्शन में ही गलती कर देते हो ना, तो आगे यहाँ तक जो ये बाकी पॉइंट्स हैं इन पर कोई आएगा नहीं। लास्ट तक वीडियो जब देखी जाती है जब इंट्रोडक्शन ही बढ़िया होगा। तो ऐसा क्या लिखे इंट्रोडक्शन में, ऐसा क्या बताए इंट्रोडक्शन में जो सबसे मस्त आपको वीडियो को बना देता हो। यहाँ पर बात करते हैं कि स्टार्टिंग के जो आपके 30 सेकेंड्स होते हैं उसमें आपको इंट्रोडक्शन देना है कि आपको इस वीडियो में क्या टॉपिक मैंने डिस्कशन किया है, आपको इस वीडियो में क्या मिलने वाला है। मान लीजिए आपने टाइटल डाल दिया, थंबनेल बना लिया, वो तो उसने देखा, अब वो वीडियो के अंदर आया वीडियो में डिटेल देखने के लिए, तो आपने वीडियो में क्या क्या बताया है, इस वीडियो में क्या क्या व्यूवर्स को मिलने वाला है, आपको 30 सेकंड में ये चीज़ बतानी है। मान लीजिए आपने यही वीडियो का मैं एग्जांपल देता हूँ, मैंने जैसे कि बताया था कि आज मैं आपको प्रोफेशनल script लिखना सिखाऊंगा जिससे आप लंबी लंबी videos बना सकते हो और एक प्रोफेशनल script कैसे लिखी जाती है ये सब कुछ मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो ये हुआ इंट्रोडक्शन इस वीडियो का, ठीक है। आपने वीडियो का इंट्रोडक्शन बिल्कुल सही सही 30 सेकंड में बताना है जिससे व्यूवर्स को दिलचस्पी बढ़े, वो इस वीडियो की तरफ इंटरेस्ट आगे आए उनका, और वो सोचे कि मुझे इस वीडियो में काफ़ी अच्छी नॉलेज मिलने वाली है और जो चीज़ मैं यहाँ पे देखना चाहता हूँ वो मुझे इस वीडियो में मिलेगी। अब यहाँ पे इंट्रोडक्शन का काम कंप्लीट होता है। अगर वो इंट्रोडक्शन आपने मस्त दे दिया तो वहाँ पे व्यूवर्स को आगे आने में मदद मिल गई, ठीक है। अब वो आगे आपकी वीडियो को वॉच करेगा, अब उसको आगे क्या चीज़ आपको दिखानी है। सबसे पहले बात करते हैं, ये जो बॉडी मैंने यहाँ पे बताया है, ये पॉइंट के अंदर ही ये सारे पॉइंट्स आते हैं। बॉडी एक ऐसा होता है जो शरीर कहते हैं, शरीर के अंदर हाथ पैर सब आते हैं, तो ये सारे पॉइंट बॉडी के अंदर आते हैं। अब बात करते हैं हेडिंग, ठीक है दोस्तों। हेडिंग मान लीजिए आप जो वीडियो बता रहे हो उसकी हेडिंग के अंदर सब हेडिंग्स भी बनती हैं। अब मान लीजिए यहाँ पे मैंने जैसे कि बताया कि script कैसे लिखी जाती है, ठीक है, तो यहाँ पे इसकी ये सब हेडिंग्स हैं। script कैसे लिखी जाती है ये हेडिंग है और ये सब सब हेडिंग्स हैं। ये आप जो देख रहे हो ये सब हेडिंग है। तो ऐसे ही आप कोई भी वीडियो बना रहे हो, मान लीजिए आपने कहा how to subscriber gain, ठीक है, तो ये हेडिंग हो गई। अब उसके बाद सब हेडिंग की, मतलब आपने सब हेडिंग में बताया कि अगर आप सब्सक्राइबर गेन करना चाहते हो तो आपको फर्स्ट पॉइंट ये फॉलो करना होगा, सेकंड पॉइंट ये फॉलो करना होगा। ऐसे आप जो बता रहे हो उसकी सब हेडिंग बनाते चलो, जिससे आपको उस चीज़ को बोलने में आसानी होगी। आप मान लीजिए पहले डिसाइड कर लो कि मुझे स्टार्टिंग के 2 मिनट में ये हेडिंग बोलनी है, मतलब सब हेडिंग के अंदर जो हेडिंग्स होती हैं उन्हें कहते हैं कि सब हेडिंग, ठीक है। स्टार्टिंग के 2 मिनट में मुझे ये बोलना है, फिर स्टार्टिंग के 2 मिनट में ये बोलना है, ऐसे करके आपको डिसाइड कर लेना है कि मुझे 2-2 मिनट की ये 5 जो सब हेडिंग है ये क्लियर कर देनी है। ओके, अब आते हैं यहाँ पे डिटेल्स।
हेडिंग तो आपकी क्लियर है और सब हेडिंग भी क्लियर है। और ये आप डिटेल्स में ये होता है दोस्तों कि जहाँ तक हो सके डिटेल्स आप अपनी मर्जी से बताओ, डिटेल्स आप खुद बोलने की कोशिश करो। क्योंकि मान लो आज आप यहाँ पे script लिख रहे हो, script आपकी वीडियो में काम आ जाएगी, पर आप कहीं अगर लाइव कॉन्सर्ट कर रहे हो, लाइव आप कहीं सेमिनार अटेंड कर रहे हो, लाइव आप किसी को टीच कर रहे हो, तो वहाँ पे आप बार बार script खोल के नहीं देख सकते हो। वो आपको माइंड में डिटेल्स रखनी होगी कि मुझे इस वीडियो में क्या डिटेल्स देनी है जो आपके काम आए। अगर आप क्रिएटर हो तो आपको मालूम होगा कि इस वीडियो में मैं क्या बताने वाला हूँ, ये वीडियो किस टॉपिक पे है। तो आपकी जो डिटेल्स है वो आप अगर कोई मेन मेन पॉइंट है जो आप नहीं याद रख पा रहे हो, कोई ऐसी चीज़ें हैं, कोई ऐसा वर्ड है जो नहीं याद कर पा रहे हो, उसको आप डिटेल्स के अंदर लिख सकते हो। पर अगर आप याद कर ले रहे हो तो डिटेल्स आप जहाँ तक हो सके अपनी मर्जी से बताओ, क्योंकि डिटेल्स होती क्या, आपने जो सब हेडिंग बताई है उसके अंदर जो आप बातें बताओगे वो डिटेल्स के अंदर ही आती हैं। ठीक है, हेडिंग्स के अंदर सब हेडिंग आती हैं और सब हेडिंग के अंदर डिटेल्स आती है। कोई भी टॉपिक आप उठाए हो तो उसके अंदर जो भी बातें आप बता रहे हो वो डिटेल्स आती है। ठीक है, अब डिटेल्स आपको क्या बतानी है वो आपके ऊपर है। आप उसको इतनी अच्छे से टीच करो, इतने अच्छे से सिंपल तरीके से बताओ। बहुत से लोग करते क्या है कि वो सोचते हैं वीडियो लंबी बन रही है। अब अगर अगला बंदा यहाँ से इंट्रोडक्शन आपका सुन लिया, हेडिंग देख ली, सब हेडिंग देख ली, तो डिटेल्स पे क्या वो भाग जाएगा? अब आया है इतनी दूर तो वो आपकी बात सुन के ही जाएगा। तो यहाँ पे डिटेल्स पे आपको हड़बड़ाना नहीं है। बहुत लोग इतना तेज़ी बोल जाएंगे, इतने उसमें अंग्रेजी शब्द यूज़ कर देंगे कि अगले बंदे को समझ में नहीं आता है, वो वीडियो में पसंद ही नहीं करेगा। यही चीज़ आपकी वीडियो की क्वालिटी, आपकी वीडियो की जो आपने बताया यही चीज़ डिसाइड करती है। अगर लाइक डिसलाइक रेशियो आएगा तो यही चीज़ डिसाइड करेगा कि आपकी वीडियो लाइक भी ये दिला सकता है और डिसलाइक भी ये दिला सकता है। ठीक है दोस्तों, आपने यहाँ पे डिटेल्स अगर थोड़ा सा भी गलती कर दी, आप मान लीजिए यहाँ पे इंट्रोडक्शन बहुत बढ़िया दे दिए, अब व्यूवर्स को लग रहा है इस वीडियो में मुझे बहुत अच्छी टॉपिक में बहुत अच्छी जानकारी मिलने वाली है, बहुत अच्छी जानकारी मिलेगी इस वीडियो में, मैं जो सोच के आया हूँ वही इस वीडियो में है। अब आप हेडिंग अच्छी अच्छी दे दिए तब और खुश हो गया, सब हेडिंग बता दी, अब सब हेडिंग के अंदर जो डिटेल्स बतानी उसी में आप गड़बड़ा गए तो अगला बंदा कहेगा क्या यार, आप पहले के स्टार्टिंग के 5 मिनट ये खा गया मेरे, अब जब मेन यहाँ पे टॉपिक आया डिटेल्स का तो इसने यहाँ पे गुड़ गोबर कर दिया। तो यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि डिटेल्स आप जो बता रहे हो बिल्कुल क्लियर बताओ, कम से कम शब्दों में ज़्यादा से ज़्यादा बात क्लियर करने की कोशिश करो। और ये आप जब भी सीखोगे जब आप रेगुलर मेंटेनेंस से videos बनाओगे कंसिस्टेंसी से, तो आपको ये धीरे धीरे आने लगेगा। आप जानकारी को जितना अपने माइंड में रखोगे उतना ज़्यादा अच्छा है। आप धीरे धीरे script लिखना भी अगर छोड़ देते हो तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि अगर आप सेमिनार अटेंड कर रहे हो, लाइव कहीं पे आ रहे हो या फिर कोई कॉन्सर्ट है, तो वहाँ पे आपको ये सब काम नहीं आएगा। वहाँ पे आपको खुद को अपने प्रेजेंट करना होगा कि आप क्या बताने वाले हो। तो इसीलिए डिटेल्स को आपको बिल्कुल क्लियर करके रखना है अपने माइंड में।
पहले 5-10 मिनट आप सोच लो अपने दिमाग में मैं क्या बताने वाला हूँ, आपको हड़बड़ा के कुछ भी नहीं बोलना है। बहुत से लोग करते क्या, टॉपिक कुछ और है, पहुँच कहीं और जाते हैं, बताने कुछ और लगते हैं। तो ये चीज़ आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है। आपको पहले शांति से 10 मिनट कहीं ऐसी जगह बैठना है जहाँ आपको बिल्कुल शांति लगे और सोच लेना है कि मुझे ये ये डिटेल्स देनी है इस वीडियो में। बस आपको मेन मेन जो हेडिंग है, सब हेडिंग है, ये लिख लेनी है, इंट्रोडक्शन लिख लेना है और डिटेल्स आपको अपनी मर्जी से देना है। अब बात कर लेते हैं कंक्लूजन के अंदर, ठीक है। कंक्लूजन को तो बहुत लोग जानते होंगे जो इंग्लिश पढ़े हैं, ऐसे वगैरह लिखे हैं, उसको अर्थ, कंक्लूजन का अर्थ होता है कि आपने जो भी वीडियो में बताया, ठीक है, उस वीडियो का अर्थात क्या निकला। अगर आपने इतनी बड़ी 5 मिनट की वीडियो बनाई है तो इस 5 मिनट में अगले बंदे को क्या मिला। बहुत से लोग जानते ही नहीं है कि मैंने अगर 5 मिनट वीडियो देखी तो मुझे क्या चीज़ इसमें से क्या चीज़ मिली है। तो आपको ये बताना है कंक्लूज़न में। अब मान लीजिए मैं आपको इस वीडियो का कंक्लूज़न देता हूँ यहाँ पे, ठीक है, वो तो वैसे मैं लास्ट में देने वाला था पर यहीं पे देता हूँ कि मान लीजिए अगर आपने ये वीडियो आज देख ली है तो आप हमेशा के लिए एक Professional script लिखना सीख गए हो। आप कभी भी अगर 1-1 2-2 घंटे की वीडियो बनाना चाहते हो तो बाकायदा आप script लिख सकते हो और script के बेस पर आप 1-1 2-2 घंटे लगातार बोल सकते हो बिना रुके हुए। तो दोस्तों ये बात मैंने जो अभी कही है इस वीडियो का कंक्लूजन है, मतलब आप इस वीडियो के फ़ायदे बताओ, जो फ़ायदे आपने इस वीडियो से निकाले हैं वो आपको कंक्लूजन में देने हैं, ठीक है। अब कंक्लूजन में आपने दे दिया, ये बहुत ही अच्छी तरीके से आपको उनको बताना है, लोगों को मतलब इम्प्रेस करना होता है कि इस वीडियो से आपको क्या मिला। अभी आपको मैंने जैसे कि अभी बताया कि आपको बिल्कुल अच्छी तरीके से कहना है कि आपको इस वीडियो से ये फ़ायदे हुए, आपने ये वीडियो देख लिया तो आपके यहाँ पे काम आएगी, आपके फ्यूचर में भी वीडियो काम आएगी, तो आपको ऐसे वर्ड्स यूज़ करने हैं। अब बात करते हैं आउट्रो की। दोस्तों आउट्रो क्या होता है? आउट्रो में ये नहीं होता कि सिर्फ चैनल सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर लो। यहाँ पे आपको एक इंपॉर्टेंट नोटिस बता रहा हूँ, कभी भी स्टार्टिंग में मत कहिएगा कि चैनल सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर लो, तुरंत वहाँ से लोग भाग जाएंगे, आपकी वीडियो आगे देखेंगे नहीं। आपको कहना ज़रूर है बस लास्ट में, क्योंकि याद दिलाया जाता है जाते जाते व्यक्ति को। अगर आपने याद दिला दिया कि मेरा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लो तो आपका चैनल 100% सब्सक्राइब होगा, क्योंकि अगर अगला बंदा यहाँ पर लास्ट तक वीडियो देखते हुए आया है तो उसको आपकी वीडियो से कुछ नॉलेज मिली होगी, तभी वो यहाँ लास्ट तक आउटरो तक आया है, और अगर आया है तो 100% चैनल आपका सब्सक्राइब करके ही जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे आउटरो में आपको क्या करना है, बहुत से लोग आउटरो में ही गड़बड़ कर देते हैं, ध्यान से सुनिएगा बिल्कुल ये बात। अब आपकी मान लीजिए इतनी वीडियो बन चुकी है 5 मिनट की, ओके, 5 मिनट की, आप देख रहे हो कि मेरी 5 मिनट की वीडियो बन गई है। अब ये बहुत ज़्यादा वीडियो लंबी होती चली जा रही है, तो लोग घबरा के बिल्कुल आउटरो इतनी जल्दी जल्दी बोल देंगे, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे आने वाले इंटरेस्टिंग videos नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। ऐसे नहीं बोलना है, आपको बिल्कुल प्यार से बताना है कि दोस्तों अगर आपको इस वीडियो से कुछ काम आई हो नॉलेज, या कि आपको कुछ इन्फॉर्मेशन मिली हो, या वीडियो से आप ये चीज़ सीख गए हो, तो एक वीडियो को लाइक कर दीजिए, जिससे हमारा भी मोटिवेशन बढ़ता रहता है, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे आने वाले इंटरेस्टिंग videos की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। आपको बिल्कुल प्यार से देखना है, ठीक है। अगर आप यहीं पे गड़बड़ कर दोगे ना तो अगला बंदा अगर कर भी रहा होगा ना तो नहीं करेगा, क्योंकि वो तो आप इतनी तेज़ी बोल जाओगे कि उसको आपकी भाषा क्रंच लगेगी, वो समझ ही नहीं पाएगा, वहाँ वीडियो आपकी स्किप करके हटा के चला जाएगा। तो लास्ट की चीज़ में आपको उसको बिल्कुल इंप्रेस कर देना है कि वो आपका चैनल अब इतनी वीडियो देख के आया है तो 100% सब्सक्राइब कर ही दे, ठीक है। वहाँ पे बिल्कुल प्यार से ऐसे वर्ड्स का यूज़ कीजिए जिससे वो इंप्रेस हो जाए। मान लीजिए अगर अगला बंदा लाइक करता है आपकी वीडियो तो आपको वहाँ पे मोटिवेशन तो मिलता ही मिलता है। तो आप उससे शेयर की मतलब बात कहिए कि अगर आप लाइक करते हो तो हमें भी मोटिवेशन मिलता है, और ये वीडियो बताइए कि कैसी बनी है, नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए, अपना फीडबैक ज़रूर दीजिए। आपको ये सब बातें अपनी videos में ज़रूर कहनी है, जिससे आपको भी पता चलेगा कि आपकी वीडियो कैसी बनती है, अगला बंदा क्या चाहता है, उसका फीडबैक मांगा करो। और ये भी कहा करो कि अगर आपको इस वीडियो में कुछ नहीं समझ में आया तो आप कमेंट में पूछ लीजिए। इससे बंदे को ये लगता है कि ये हमारे लिए काम कर रहा है, अगर हम इसको कमेंट करेंगे तो हमको रिप्लाई देगा। एक भरोसा जनरेट होता है। जब तक आपका भरोसा आपके व्यूअर्स के साथ नहीं होगा तब तक आपका चैनल में कम्युनिटी नहीं बनेगी, तब तक आपका सब्सक्राइबर बेस नहीं बनेगा। इसे लास्ट में आउट्रो में ही सारा खेल लेता है और इंट्रो में सारा खेल लेता है। इंट्रो में खेल लेता है कि वीडियो के लास्ट तक व्यूवर्स को लाना है, और आउट्रो में खेल लेता है कि लास्ट में चैनल को सब्सक्राइब कराना है। अब आपको ये बहुत मैंने इंपॉर्टेंट बात बता दी, पते की बात बता दी कि अगर आपने इंट्रोडक्शन अच्छा दे दिया तो व्यूवर्स लास्ट तक आपकी वीडियो देखेगा, और आउट्रो अच्छा दे दिया तो वो चैनल को हमेशा के लिए सब्सक्राइब करेगा। तो दोस्तों यही दोनों चीज़ें, हेडिंग बहुत ज़्यादा ध्यान रखिएगा, इंट्रोडक्शन और आउट्रो की, और बीच में आपको कंक्लूजन भी ध्यान रखना है। जिससे कंक्लूजन नहीं दोगे ना तो इंसान को ये नहीं लगता कि मैंने क्या पाया। अगर उसको आप अच्छी चीज़ें बताओगे कि आपने इस वीडियो से ये चीज़ पाई है, ये आपको लाभ हुआ है, तो बहुत खुश हो जाएगा। तो दोस्तों आप देख रहे हो आधे घंटे से मैं मतलब पहले भी आप देखे होगे ये वीडियो मैं बोल रहा था, अभी भी लगातार बोल रहा हूँ, तो ये वीडियो भी स्क्रिप्टेड थी, इसलिए मैं इतना लगातार बोलता जा रहा हूँ। मैंने डिटेल्स अपने मर्जी से यहाँ पे दी है, मैं डिटेल्स कभी भी लिखता नहीं हूँ, कॉपी नहीं करता हूँ, पर हेडिंग सब हेडिंग मैं लिख लेता हूँ, जिससे मुझे ध्यान रहे कि मैंने यहाँ पर क्या क्या बताना है, मैं हड़बड़ाऊँ नहीं। अगर हेडिंग नहीं लिखोगे ना तो आप भूल जाओगे कि मुझे आगे क्या बताना था, किस टॉपिक पर बताना था। इसीलिए हेडिंग के टॉपिक और सब हेडिंग के टॉपिक यहाँ पे ध्यान रखना है। ओके फ्रेंड्स, अब फ्रेंड्स यहीं पे वीडियो लास्ट हो रही है, तो मैं जाते जाते ये कहूँगा कि अगर आपको कुछ समझ ना आया हो तो कमेंट करके देखो, आपको 100% रिप्लाई मिलेगा। और यहाँ पर अगर समझ में आ गया हो, वीडियो अच्छी लग गई हो तो फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। और ऐसी वीडियो चाहिए तो वीडियो को लाइक कीजिए, हमारा मोटिवेशन बढ़ाइए, और कमेंट में बताइए कि ऐसी आपको कितनी videos चाहिए, किस किस टॉपिक पे चाहिए। आपकी टॉपिक पे, आपकी फरमाइश पे ही आगे videos आएंगी। और दोस्तों अगर इतनी ही पसंद आ गई है वीडियो, लास्ट तक आई गए हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर लो, जिससे आने वाले इंटरेस्टिंग videos की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेंगी और लाइफ में आप भी कुछ ना कुछ सीखते रहोगे और हम भी कुछ ना कुछ सीखते रहेंगे। तो दोस्तों ऐसे कम्युनिटी बढ़ानी है, चैनल को आप सब्सक्राइब करते हो तो आप भी हमारे फैमिली मेम्बर्स के तरीके जुड़ जाओगे, और आपको भी आगे जाना है, मेरे को भी आगे जाना है, एक फैमिली बनानी है। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही था। Thanks for watching friend, जय हिंद, जय भारत।